देखिए, gratuity का मतलब होता है बोनस का पैसा जो पुराने कर्मचारियों को दिया जाता है, gratuity उसे बोलते हैं। जो भी कंपनी, चाहे वो सरकारी हो चाहे वो प्राइवेट हो, जिसमें 10 से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं, किससे ज्यादा कर्मचारी? 10 से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं, उन्हें एक बोनस यानी gratuity देनी पड़ती है। यह नियम 1972 में लाया गया था, लेकिन ये सबको नहीं दिया जाता है। जो कर्मचारी एक ही कंपनी में बिना मतलब बीच में इन्हें कि छह महीना दूसरे कंपनी में चल गए, एक ही कंपनी में अगर कोई कर्मचारी पांच साल या उससे ज्यादा काम कर दिया है तो वो आपका भरोसेमंद है, पुराना है, और आपकी कंपनी में 10 से ज्यादा वर्कर है, यानी थोड़ी बड़ी कंपनी है, तो ऐसे इंसान को बोनस पैसे दिए जाते हैं। अब आप कहेंगे कितना पैसा, तो साल जब खत्म होता है तो उसको 15 दिन का एक्स्ट्रा पैसा दे दिया जाता है, 15 days extra salary per year. तो एक साल में 365 दिन का उसको सैलरी देते हैं। लेकिन अगर वो कर्मचारी पांच साल से पुराना, हालांकि गवर्नमेंट इसे तीन साल करने वाली है बहुत जल्दी, तो उसे आपको 15 दिन का एक्स्ट्रा gratuity देना पड़ता है। यानी आप निकाल सकते हैं आधे महीने की सैलरी। अगर मान के चलिए कोई इंसान आपके साथ छह साल से काम कर रहा है और उसको आप हर महीने सैलरी देते हैं बीस हजार रुपया, तो बीस हजार माने महीने का सैलरी बीस हजार, तो पंद्रह दिन का कितना हुआ, दस हजार हुआ ना जी। पंद्रह दिन का तो देना है, पंद्रह दिन का दस हजार, तो उसको डेली बीस बीस हजार महीना देते रहिए देते रहिए। उसके बाद कहिए तुम बहुत पुराने हो, चलो साल का फर्स्ट खत्म हो गया साल, नया साल मुबारक, इस साल की सैलरी देंगे, पंद्रह दिन का तुम्हारा तीस दिन का होता है बीस हजार, पंद्रह दिन का लोगों दस हजार लोगों, ठीक है। हालांकि देखेंगे तो gratuity निकालने का फॉर्मूला भी होता है। फॉर्मूला होता है जो आपकी बेसिक सैलरी दिए गए, उसके बाद जो डेयरिंग अलाउंस दिए गए हैं, महंगाई वगैरह का भत्ता, इन दोनों को जोड़ दिया जाता है, फिर पंद्रह से गुणा कर दिया जाता है, फिर कितने टेन्योर, कितने साल से आप उसमें काम कर रहे हैं, छह साल, सात साल, दस साल, और उसमें छब्बीस दिनों से भाग दे दिया जाता है, क्योंकि gratuity निकालते समय महीने को छब्बीस दिन का ही रखा जाता है, संडे हटा के रख दिया जाता है। तो इस हिसाब से अगर मान के चलिए कि कोई आदमी है जिसकी सैलरी है चालीस हजार रुपया और बारह हजार रुपया उसको डीए मिल रहा है, यानी टोटल उसकी सैलरी कितनी हो जाती है, सैलरी प्लस डीए मिला के बावन हजार रुपया। तो gratuity निकालने के लिए इन दोनों को जोड़ दिया जाता है, तो दोनों को जोड़े हैं तो बावन हजार रुपया यहाँ लिख देते हैं, बावन हजार गुणे कितना दिन का सैलरी देना है तो पंद्रह से यहाँ गुणा कर देते हैं। मान के चलिए यह व्यक्ति दस सालों से काम कर रहा है, इसका टेन्योर यहाँ कितना लिख देते हैं दस साल, बटा कितना से भाग देना है छब्बीस से। जब आप छब्बीस से भाग देंगे तो छब्बीस दूनी बावन, यहाँ हो जाएगा दो हजार, यहाँ कितना हो जाएगा दो हजार, बस यहाँ। तो इस तरह देख रहे हैं आप, इसका दस साल का टोटल gratuity आ रही है तीन लाख रुपए। तो हर साल का दस साल का ना है जी, हम तो यहाँ दस साल निकाल दिए ना टोटल टेन्योर का, कि दस सालों में इसे gratuity के रूप में तीन लाख, तो हर साल इसे gratuity कितनी मिलेगी, तो दस साल का तीन लाख है तो हर साल का तीस हजार रुपया। तो इस प्रकार इसे gratuity मिलेगी। तो ये एक प्रकार का क्या चीज है, बोनस होता है।